और जौनपुर एक एकमात्र ऐसी सीट नहीं थी जहां टिकट कटा। बहुजन समाज पार्टी ने 20-22 टिकट अपने आनन फानन में चेंज किए। कि जौनपुर में वक्तव्य देने का ब्लेम गेम हम उस पर नहीं जाते, पार्टी की अपनी प्रक्रिया होगी, क्यों टिकट काटा, क्यों दिया, आप अप्रोच खुद किए, कोऑर्डिनेटर्स कहे जाते हैं उनको। तो ऐसा ना हो कि दलित में रिजेंटमेंट हो जाए, रिवोल्ट कर दें, नाराज़ हो जाएं, उस बात को लेके वो लोग आके फर्जी सा स्टेटमेंट यहाँ पे दे दें। भारतीय जनता पार्टी का जो मूल काडर था वो सब हमारे साथ था। इवन संघ के लोग भी हमारी उसमें जो भी उनकी शुभकामना थी हम लोगों के साथ, चूँकि हमारे पिताजी संघ में रहे हैं। अगर मैं किसी को हर्ट कर रहा हूँ तो नाराज़गी मेरे तक होनी चाहिए, मैं समझता हूँ उसको इस राजनीतिक रूप न दिया जाए।
पूर्वांचल की राजनीति की जब हम बात करते हैं तो यहाँ तमाम तरह के ऐसे मुद्दे हैं जो देश की राजनीति पर हावी होते हैं और इस वक्त हम जौनपुर में मौजूद हैं। जब जौनपुर की चर्चा होती है तो यहाँ के कई नामों में से एक है धनंजय सिंह का नाम और उनकी पत्नी श्रीकला रेड्डी, जिनका नाम ही काफ़ी है, जिनका परिचय ही काफ़ी है। आप दोनों का स्वागत है न्यूज़ वन इंडिया पर। धनंजय जी, सबसे पहले मैं आपसे चर्चा की शुरुआत करना चाहूँगी, क्योंकि जिस तरह से जेल की यात्रा रही है और जेल के बाहर आप निकले हैं, कितना बदलाव देख रहे हैं, ये पहला सवाल रहेगा।
नहीं, कोई ऐसा बहुत बदलाव तो हुआ नहीं, दो महीने का वो था उस समय। हाँ, अनफॉर्चुनेट था जिस तरीके से मुझे कन्विक्शन हुआ, एक फेक मुकदमा था, करप्शन का इशू हमने रेज़ किया था, उसमें अननेसेसरी के फर्जी धाराएं लगाकर मुकदमे कायम कर दिए गए थे और उसमें सज़ा होना, जिस तरीके से सज़ा हुई विदाउट एनी एविडेंस, वो भी एक बहुत ही मतलब अजीब सा वो था वो क्षण। लेकिन फिर मैं हाई कोर्ट में अपील किया, हाई कोर्ट से मुझे बेल मिली। मैं कन्विक्शन स्टे के लिए गया था और स्टे नहीं मिला। अभी अपेक्स कोर्ट जाएंगे तो चुनाव के बीच में समय भी बहुत कम था मेरे पास, तो अब उसमें जाएंगे और मुझे पूरा विश्वास है कि अब हायर कोर्ट से मुझे उसमें न्याय मिल जाएगा।
अब राजनीति पर जिस तरह से चर्चा करते हैं, क्योंकि बसपा की ओर से पहले श्रीकला जी को टिकट दिया गया और उसके बाद टिकट काटा गया। हालांकि इस टिकट काटने की पूरी प्रक्रिया में बयानबाजियां भी जिस तरह से सामने आई हैं, क्या मुख्य वजह रही है टिकट काटने की और अब किस तरह से इस समीकरण को देख रहे हैं आप?
देखिए, बहुत पुराना विषय हो गया, लगभग दस दिन हो गया। ये दो, हमें लगता है पाँच या छः मई की घटना थी। और जौनपुर एक एकमात्र ऐसी सीट नहीं थी जहां टिकट कटा। बहुजन समाज पार्टी ने बीस बाईस टिकट अपने आनन फानन में चेंज किए थे। जिस दिन जौनपुर का चेंज किया उसी दिन बस्ती का भी चेंज किया। आप पूरे प्रदेश में जहाँ भी टिकट कटा, कहीं भी कोई वक्तव्य आया बहुजन समाज पार्टी का अदर देन जौनपुर? क्योंकि जौनपुर में वक्तव्य देने का ब्लेम गेम हम उस पर नहीं जाते, पार्टी की अपनी प्रक्रिया होगी, क्यों टिकट काटा, क्यों दिया, आप अप्रोच खुद किए, मैं गया नहीं, यहाँ के लोकल लोगों ने अप्रोच करके टिकट दिलवाया इनको, मैं तो उस समय जेल में था, उसके बाद टिकट कट जाता है तो हमने तो कोई प्रतिक्रिया नहीं की, उन्होंने प्रतिक्रिया दी तो मुझे बोलना पड़ा कि अगर आपने और जगहों पे रीज़न दे दिए होते तो अपने आप को यहाँ चूँकि हमारे साथ आप यहाँ भी आई हुई हैं तो आप देखिएगा ज़िले में पूछिएगा, दलित कम्युनिटी का हमारे साथ बहुत वैसे भी रहती है। हमारे यहाँ हमारे असेंबली सेगमेंट में बीएसपी जमानत नहीं बचा पाती अपनी, कभी तीसरे नंबर से दूसरे नंबर पे नहीं आ पाई हमारे यहाँ, तो ये बीएसपी का हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में उनको लगा कि अगर अचानक ऐसे टिकट काट देंगे, जो लोकल लीडरशिप थी, जो कोऑर्डिनेटर्स कहे जाते हैं उनके, कि ऐसा ना हो कि दलित में रिजेंटमेंट हो जाए, रिवोल्ट कर दें, नाराज़ हो जाएं, उस बात को लेके वो लोग आके एक फर्जी सा स्टेटमेंट यहाँ पे दे दिए। लेकिन जब मैं देखा पार्टी की तरफ से किसी प्रकार का ऐसा हो नहीं है, तो फिर मैं समझ गया कोई ऐसा विषय नहीं था, लोकल स्तर पे इस तरीके का काम किया गया। ये कोई बहुत पुराना विषय हो गया, इस सब विषय से आगे उठ के अब नई तरफ हम लोग बढ़ गए हैं।
नई तरफ बढ़ने की आपने बात की है तो अब उसी पर चर्चा आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि आपने और श्रीकला जी ने दोनों ने खुलकर bjp का समर्थन किया है, कल आपकी मुलाकात भी हुई है। अब क्या वजह मानी जाए? ती-, तीन बड़ी वजह इसमें जो निकलकर सामने आ रही है, मीडिया में भी जिसकी चर्चा चल रही है। एक तो कहा जा रहा है कि raja bhaiya ने समर्थन देने की अपील की है। दूसरा, क्योंकि जिला पंचायत अध्यक्ष के जब चुनाव हुए थे bjp ने समर्थन दिया है। क्या ये वजह है या इससे इतर कुछ वजह है bjp का समर्थन करने की?
नहीं, पहली चीज़ तो जान लीजिए कि इस विषय में मेरी किसी से कोई बात नहीं हुई है। ये हमारा अपना निर्णय है भारतीय जनता पार्टी को समर्थन करने का, अपने लोगों के विचार लेकर इस निर्णय हम लोगों ने लिया है। और हम लोगों की राजनीति 2002 से ही, जब मैं इंडिपेंडेंट एमएलए लड़ा था मैं, तो उस समय भारतीय जनता पार्टी आरएलडी का यहाँ गठबंधन था मेरे खिलाफ रारी में, और उस समय 2000 वोट मिला था आरएलडी को यहाँ पर। भारतीय जनता पार्टी का जो मूल काडर था वो सब हमारे साथ था। इवन संघ के लोग भी हमारी उसमें जो भी उनकी शुभकामना थी हम लोगों के साथ, चूँकि हमारे पिताजी संघ में रहे हैं बहुत, तो ऐसा नहीं है। उसके बाद 2007 का चुनाव हुआ, उसमें मैं जेडीयू और एनडी bjp का गठबंधन था, उसमें तो जो bjp का मूल काडर था वो हम लोगों के साथ बहुत ही वो था यहाँ पर। उस समय यहाँ पे सरकारें भी दूसरी रहीं, तो हम लोग हमेशा उनके लिए काम करते और हम लोगों के साथ सहयोग में खड़े रहे हैं। तो ये स्थिति बनी रही है। और उसके बाद पत्नी हमारी 2021 में जब चुनाव लड़ी, इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ी थी वो, वो ज़रूर तेलंगाना में उन्होंने bjp को ज्वाइन कर रखा था, लेकिन यहाँ पे bjp में नहीं वो हुआ, तो यहाँ पे इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ी, इंडिपेंडेंट चुनाव लड़के जीती यहाँ पे। यहाँ पर भी हुआ क्या कि जब ये चुनाव लड़ रही थी तो उस समय bjp बागी यहाँ लड़ गए, और आर उसमें चुनाव क्या कहते हैं यहाँ पर टिकट मिला था, अपना दल कोटे में सीट गई थी। जब bjp बागी लड़ गए तो अपना दल की सारी टीम जो है छोड़ दिया bjp को, विद्रोह हो गया आपस में, डिवाइड हो गई, और हम लोग इंडिपेंडेंट चुनाव यहाँ से जीते।
अच्छा, आगे की अगर बात करते हैं, क्योंकि जिस तरह से आपने कहा कि आप शुरू से ही bjp का आपको समर्थन मिला है, ऐसे में सवाल काडर का समर्थन मिला है, सवाल ये भी है क्योंकि आ, कहा जा रहा है कि जिस तरह से हमने देखा कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ठाकुरों की नाराज़गी bjp को झेलनी पड़ी है, अब अगर यही स्थिति पूर्वांचल में भी रहती है, क्योंकि आपका और raja bhaiya का समर्थन जिस तरह से मिल रहा है, क्या इस नाराज़गी को ख़त्म करने में एक बड़ा समर्थन आप लोगों का भी रहेगा bjp के लिए?
काडर का। देखिए, मैं तो ऐसा नहीं देख रहा हूँ। स्थानीय अगर किसी के व्यक्तिगत दल के आधार पर न अगर हम, अगर मैं किसी को हर्ट कर रहा हूँ तो नाराज़गी मेरे तक होनी चाहिए, मैं समझता हूँ उसको इस राजनीतिक रूप न दिया जाए। अगर जिस, जिसने भी समाज, किसी भी समाज को, क्षत्रिय समाज हो, ब्राह्मण समाज हो, समाज का हर वर्ग, चाहे एससी हो, ओबीसी हो, किसी भी समाज को किसी को हर्ट करने का अधिकार नहीं है। अगर आप, आप उसके लिए अपॉलोजी फील करते हैं, क्षमा मांगते हैं, तो समाज को भी बढ़ के उसके क्षमा करने का वो है।
राहुल गांधी और अखिलेश यादव एक, एक बार फिर से साथ आए हैं, इंडी गठबंधन बनाया है, इस बार उनकी ओर से कहा जा रहा है कि सरकार उनकी बनेगी। ऐसे में आपको क्या लग रहा है, कितनी सीटें लगभग इस अलायंस को मिल सकती है, क्या स्थिति हो सकती है?
देखिए, जो भी चुनाव लड़ रहा होता सब क्लेम करते हैं कि हमारी सरकार बन रही होती है। मैं 2014 के बाद से उत्तर प्रदेश और देश दोनों देख रहा हूँ। 14 में भी यहाँ पे samajwadi party की सरकार थी, पूर्ण बहुमत की सरकार थी अखिलेश जी की, और 5 सीटें जीती थी samajwadi party उस समय, वो चरम था samajwadi party का। फिर 2017 का विधानसभा चुनाव होता है, राहुल गांधी जी और अखिलेश जी दोनों लोग मिल के चुनाव लड़ते हैं उत्तर प्रदेश में, और नारा भी लगा था, दो लड़के, कुछ इस तरीके का एक नारा लगा था इसमें, यूपी के दो लड़के, नारा लगा था। उसमें आप देख लिए दोनों, दोनों पार्टियां मिला के 100 सीट भी नहीं पहुंच पाई। तो उसके बाद फिर 19 हुआ, 19 में भी गठबंधन होता है samajwadi party और बहुजन समाज पार्टी का, जो कहते हैं बहुत डेडली कॉम्बिनेशन बना था। उसके बावजूद भी वहाँ पर samajwadi party महज 5 सीट जीतती है, बहुजन समाज पार्टी 10 सीट जीतती है, कांग्रेस 1 सीट जीतती है, आरएलडी भी उस गठबंधन में थी। तो नारे तो अलग विषय हैं, लेकिन क्या मूर्त रूप ले रहा है? फिर 22 में यही बात थी, 22 में भी samajwadi party ने नारा दिया कि इस बार 300 पार, क्या हुआ? तो देखिए, नारा देना अलग विषय है और नारा देना भी चाहिए, जितनी भी राजनीतिक पार्टी है उनको नारा देना भी चाहिए अपने कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाने के लिए। लेकिन एक चीज़ हम आपको ज़रूर बताएंगे कि जो मैं देख रहा हूँ, हम लोग भी राजनीति में पिछले 25 सालों से देख रहे हैं, जब से भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के नेतृत्व में काम कर रही है, भारतीय जनता पार्टी दल के रूप में, मैं देखता हूँ वो लोग एक चुनाव खत्म होता अगले चुनाव की तैयारियों में लग जाते हैं। ग्राउंड पे बहुत हार्डवर्क करते हैं, जिसका नतीजा निरंतर वो चुनाव जीतते आ रहे हैं। और जो निरंतर कक्षा में मेहनत करेगा तो वार्षिक जब परीक्षा होगी उत्तीर्ण वही होगा। एग्जाम के समय बैठ जाइए आप, आठ घंटा दस घंटा मेहनत करिए, लेकिन आप वो डिस्टिंक्शन मार्क्स नहीं पा पाएंगे, ठीक है, पास आउट आप कर जाएंगे। तो वही हालात हैं आज की राजनीति में। भारतीय जनता पार्टी को हमेशा इसलिए एज है कि बहुत मेहनत कर रहे हैं ग्राउंड पे।
इसी पर मैं एक सवाल और जोड़ना चाहूँगी, क्योंकि एनडीए ने इस बार नारा दिया है कि अब की बार 400 पार। हालांकि विपक्ष इसे जुमला बता रहा है, आपने भी अभी इसका जिक्र किया कि हर कोई जो भी चुनाव लड़ता है वो दावे जरूर करता है, लेकिन अगर बात करें क्योंकि लगातार दो बार से भारतीय जनता पार्टी जीत दर्ज कर रही है, क्या लग रहा है कि 400 पार का जो नारा दिया जा रहा है असल में इसको छू पाएगी एनडीए या नहीं?
देखिए, वो तैयारी उनकी होगी, क्योंकि पिछली बार मैं 2019 का नारा बता रहा हूँ, 19 में सपा बसपा गठबंधन था, यूपी में लग रहा था कि बहुत सीटें जीत जाएगा ये गठबंधन। उसके बाद भी bjp ने नारा लगाया था अब की बार 300 पार, तो 300 पार वो चले गए थे। 303 सीटें शायद भारतीय जनता पार्टी को पिछली बार मिली थी। तो इसलिए वो अपने नारे को, पिछली बार अपने नारे को हकीकत में तब्दील किए थे। इस बार अगर नारा दिए होंगे कुछ सोच समझ के तैयारियों के साथ किए होंगे, क्योंकि उनको उम्मीद है कि दक्षिण, जैसे जब तीन, तीन सौ पार का नारा दिया था, 14 में बंगाल में शायद 2 सीटें आई थी, लेकिन जब 300 पार का नारा दिया तो बंगाल में 18 सीटें आ गई, पश्चिम बंगाल में। तो इस बार उनकी तैयारी दक्षिण भारत में है, दक्षिण भारत उनको लग रहा है अनएक्सपेक्टेड सीटें आने की वो है, तो कुछ तैयारी होगी उनके हिसाब से, तो वही बता सकते हैं। लेकिन निश्चित रूप से अगर वो नारा दे रहे हैं तो कुछ सोच समझ के दिए होंगे।
अच्छा, सपा के बागी विधायक अभय सिंह की ओर से बयान दिया गया था जिसमें उन्होंने आपको सबसे बड़ा डॉन बताया था, जमानत का भी विरोध किया था, इस पर क्या कहेंगे?
हम अपराधियों के विषय में जवाब नहीं देते, राजनीतिक सवाल आप करेंगे तो अच्छा है।
ठीक है, जौनपुर में आने वाले समय में धनंजय सिंह की क्या कुछ भूमिका रहेगी?
हम लोग भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के यहाँ से दोनों सीटें हैं, मछलीशहर रिजर्व सीट है, jaunpur lok sabha सीट है, दोनों जीतेंगे।
क्या माना जाए कि भविष्य में भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकते हैं?
भविष्य आज वर्तमान देखिए, भविष्य का सवाल
नहीं, फिर भी अगर भविष्य की अटकलें लगाई जाएं तो।
वर्तमान सवाल देखिए, ठीक है। राजनीतिक संभावनाओं का वो है, राजनीति में किसी भी संभावनाओं से आप इनकार नहीं कर सकते हैं।
तो ये थे हमारे साथ पूर्व सांसद धनंजय सिंह, जिनसे हमने तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा की और उन्होंने बताया कि किस तरह से चुनावी मैदान में हर एक दल अपनी अपनी तैयारियों में जुटे हुए हैं, लेकिन अब देखने वाली बात ये रहने वाली है कि किसकी तैयारी कितनी ज़्यादा हावी होती है और जनता किसके पक्ष में फैसला करती है। कैमरा पर्सन राज के साथ मैं दीपिका ओझा, जौनपुर।